Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मैं हूं प्रतिभा और मेरे channel Kanpur kitchen and blog में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
फ्रेंड्स, आज हम घर पर ही बिल्कुल सफ़ेद खोया यानी हलवाइयों से भी अच्छा mawa बनाना सीखेंगे, क्योंकि जब भी हम बाहर से खोया ख़रीदते हैं तो उसमें बहुत सारी मिलावट होती है और त्यौहार के टाइम में तो ज़रूरत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो बहुत ही मिलावटी खोया मिलता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम घर पर ही खोया बनाना स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फ्रेंड्स, खोया बनाने के लिए मैंने एक लोहे की कढ़ाई में 1 लीटर के जितना दूध लिया हुआ है और 1 लीटर दूध में लगभग 200 ग्राम खोया तैयार हो जाता है। फ्रेंड्स, जब भी आप खोया बनाएं तो हमेशा या तो लोहे के बर्तन में बनाएं, जैसे लोहे की कढ़ाई में, या आप स्टील के बर्तन में भी बना सकते हैं। इससे जो खोया होता है वो सफ़ेद बनता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो दूध हमने इसमें गर्म होने के लिए रखा था उसमें अच्छा सा बॉयल आ गया है और इसे हम इसी तरीके से चलाते रहेंगे। तो बीच-बीच में हम इसे चलाते जाएंगे। स्टार्टिंग में आप इसे थोड़ी देर के लिए बंद भी कर सकते हैं। तो हर 2 मिनट बाद हम इसे चलाते जाएंगे और किनारे से भी जो चिपक जाएगा वो भी छुटाते जाएंगे। फ्रेंड्स, मेरी ये कढ़ाई थोड़ी सी छोटी है जिसकी वजह से मैं इसे ज़्यादा चलाना पड़ रहा है। आप थोड़ी सी बड़ी कढ़ाई लें जिससे कि आपको खोया बनाना बहुत ही इजी हो जाएगा। और इसे हम गाढ़ा होने तक इसी तरीके से पकाते जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जितना दूध हमने लिया था अब उसका आधा रह गया है और जो दूध था वो काफ़ी थिक हो चुका है। फ्रेंड्स, जब दूध पकते पकते काफ़ी थिक हो जाए, इस तरीके की कंसिस्टेंसी हो जाए, तब हमें गैस का फ्लेम मीडियम कर देना है और लो टू मीडियम फ्लेम में ही हम इसे रखेंगे, जिससे कि जो दूध होगा वो तले में चिपकेगा नहीं। और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे, क्योंकि जब दूध थिक हो जाता है तो वो तली में चिपकने लगता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो ये दूध था वो काफ़ी थिक हो चुका है और हमारा mawa बन गया है। तो अभी हम इसे थोड़ा सा और गाढ़ा करेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये जो खोया है वो काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और जब ये ठंडा होगा तब ये और भी गाढ़ा हो जाएगा, यानी कि बिल्कुल परफेक्ट, बाजार से भी कई गुना अच्छा खोया हमारा घर पर ही बनके तैयार हो गया है। तो आप इस खोए से कई प्रकार की मिठाइयाँ बना सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स अभी जो टाइम चल रहा है वो त्यौहार का यानी रक्षाबंधन का टाइम चल रहा है और मिठाइयाँ तो सबको ज़रूरत होती है, सब लोग परचेज करते हैं। तो बहुत सारी मिलावटी मिठाइयाँ मिलती हैं, तो आप घर पर ही खोया बना के उससे तरह तरह की मिठाइयाँ बना सकते हैं। फ्रेंड्स, I hope कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you. जल्दी मैं आपके सामने फिर से कोई नई रेसिपी लेकर हाजिर होंगी।